Ruchira भाग तीन।
Ruchira तृतीयो भागः अष्टमवर्गाय संस्कृत पाठ्यपुस्तकम्। पृष्ठ संख्या चौहत्तर। एकादशः पाठः। Savitree Bai Phule. शिक्षा हमारा अधिकार है। हमारे समाज में कई समुदाय इससे लंबे समय तक वंचित रहे हैं। उन्हें इस अधिकार को पाने के लिए लंबा संघर्ष करना पड़ा है। लड़कियों को तो और ज्यादा अवरोध झेलना पड़ता रहा है। प्रस्तुत पाठ इस संघर्ष का नेतृत्व करने वाली Savitree Bai Phule के योगदान पर केंद्रित है। पाठ प्रारंभ से पूर्व पुस्तक में एक पाठशाला का चित्र है, जिसमें कई लड़कियाँ पढ़ती हुई दिखाई गई हैं। साथ में शिक्षिका उस पाठशाला में प्रवेश करती हुई दिखाई गई हैं। ब्लैक बोर्ड पे लिखा हुआ है अ, आ, इ, ई, उ, ऊ। पाठ इस प्रकार प्रारंभ है। उपरि निर्मितं चित्रं पश्यत। इदं चित्रं कस्याश्चित् पाठशालायाः वर्तते। इयं सामान्या पाठशाला नास्ति। इयमस्ति महाराष्ट्रस्य प्रथमा कन्या पाठशाला। एका शिक्षिका गृहात् पुस्तकानि आदाय चलति। मार्गे कश्चित् तस्याः उपरि धूलिं कश्चिच्च प्रस्तरखण्डान् क्षिपति, परं सा स्वदृढनिश्चयात् न विचलति। स्वविद्यालये कन्याभिः सविनोदम् आलपन्ती सा अध्यापने संलग्ना भवति। तस्याः स्वकीयम् अध्ययनमपि सहैव प्रचलति। पृष्ठ संख्या पचहत्तर। केयं महिला? अपि यूयमिमां महिलां जानीथ? इयमेव महाराष्ट्रस्य प्रथमा महिला शिक्षिका Savitree Bai Phule नामधेया।
जनवरी मासस्य तृतीये दिवसे एकत्रिंशदधिक अष्टादशतमे ख्रीस्ताब्दे महाराष्ट्रस्य नायगांव नाम्नि स्थाने सावित्री अजायत। तस्याः माता लक्ष्मीबाई, पिता च खंडोजी इति अभिहितौ। नववर्षदेशीया सा ज्योतिबा फुले महोदयेन परिणीता। सोऽपि तदानीं त्रयोदशवर्षकल्पः एव आसीत्। यतोहि सः स्त्रीशिक्षायाः प्रबलः समर्थकः आसीत्, अतः सावित्र्याः मनसि स्थिता अध्ययनाभिलाषा उत्सम्प्राप्तवती। इतः परं सा साग्रहम् आङ्ग्लभाषाया अपि अध्ययनं कृतवती। अष्टचत्वारिंशदधिक अष्टादशतमे ख्रीस्ताब्दे पुणे नगरे सावित्री ज्योतिबा महोदयेन सह कन्यानां कृते प्रदेशस्य प्रथमं विद्यालयम् आरभत। तदानीं सा केवलं सप्तदशवर्षीया आसीत्। एकपञ्चाशदधिक अष्टादशतमे ख्रीस्ताब्दे अस्पृश्यत्वात् तिरस्कृतस्य समुदायस्य बालिकानां कृते पृथक्तया तया अपरः विद्यालयः प्रारब्धः। सामाजिककुरीतीनां सावित्री मुखरं विरोधम् अकरोत्। विधवानां शिरोमुण्डनस्य निराकरणाय सा साक्षात् नापितैः मिलिता। फलतः केचन नापिताः अस्यां रूढौ सहभागिताम् अत्यजन्। एकदा सावित्र्या मार्गे दृष्टं यत् कूपं निकषा शीर्णवस्त्रावृताः तथा कथिताः निम्नजातीयाः काश्चित् नार्यः जलं पातुं याचन्ते स्म। उच्चवर्गीयाः उपहासं कुर्वन्तः कूपात् जलोद्धरणम् अवारयन्। सावित्री एतत् अपमानं सोढुं नाशक्नोत्। सा ताः स्त्रियः निजगृहं नीतवती। तडागं दर्शयित्वा अकथयच्च यत् यथेष्टं जलं नयत, सार्वजनिकोऽयं तडागः, अस्मात् जलग्रहणे नास्ति जातिबन्धनम्। तया मनुष्याणां समानतायाः स्वतन्त्रतायाश्च पक्षः सर्वदा सर्वथा समर्थितः। महिला सेवा मंडल, शिशुहत्या प्रतिबंधक गृह इत्यादीनां संस्थानां स्थापनायां फुले दम्पत्योः अवदानं महत्वपूर्णम्। सत्यशोधक मण्डलस्य गतिविधिषु अपि सावित्री अतीव सक्रिया आसीत्। अस्य मण्डलस्य उद्देश्यम् आसीत् उत्पीडितानां समुदायानां स्वाधिकारान् प्रति जागरणम् इति।
सावित्री अनेकाः संस्थाः प्रशासन कौशलेन संचालितवती। दुर्भिक्षकाले प्लेगकाले च सा पीडितजनानाम् अश्रान्तम् अविरतं च सेवाम् अकरोत्। सहायता सामग्री व्यवस्थायै सर्वथा प्रयासम् अकरोत्। महारोग प्रसारकाले सेवारता सा स्वयम् असाध्यरोगेण ग्रस्ता। सप्तनवत्यधिक अष्टादशतमे ख्रीस्ताब्दे निधनं गता। साहित्यरचनया अपि सावित्री महीयते। तस्याः काव्यसङ्कलनद्वयं वर्तते। काव्यफुले सुबोधरत्नाकर चेति। भारतदेशे महिलोत्थानस्य गहनावबोधाय सावित्री महोदयायाः जीवनचरितम् अवश्यम् अध्येतव्यम्। पृष्ठ संख्या छिहत्तर। शब्दार्थाः। आदाय लेकर। प्रस्तरखंडान पत्थर के टुकड़ों को। सविनोदम हँसी मजाक के साथ। आलपंती बात करती हुई। अजायत पैदा हुई। अभिहितौ कहे गए हैं। परिणीता ब्याही गई। अस्पृश्यतया छुआछूत के कारण। प्रारब्ध आरंभ किया। प्रताड़नशीला नाम प्रताड़ित करने वाली। निराकरणाय दूर करने के लिए। रूढ़ौ रूढ़ी में, रिवाज में। शीर्ण फटा पुराना और चिथड़ा। पातुम पीने के लिए।
सोढुम सहने में या सहने के लिए। उत्पीड़ितानां सताए गए का। अश्रांतम बिना थके हुए। महीयते बढ़ चढ़ कर हैं। पद्यबद्धम कविता के रूप में। गहनावबोधाय गहन जमा अवबोधाय गहराई से समझने के लिए। पृष्ठ संख्या सतहत्तर। अभ्यासः। अभ्यास संख्या एक। अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तराणि लिखत। क। महाराष्ट्रस्य प्रथमा महिला शिक्षिका का आसीत्? ख। कस्य समुदायस्य बालिकानां कृते सावित्री अपरं विद्यालयं प्रारब्धवती? ग। कीदृशीनां कुरीतीनां सावित्री विरोधम् अकरोत्? घ। किमर्थं शीर्णवस्त्रावृताः नार्यः कूपात् जलं ग्रहीतुं वारिताः? ङ। सावित्र्याः मृत्युः कथम् अभवत्? च। तस्याः द्वयोः काव्यसङ्कलनयोः नामनि के?
पृष्ठ संख्या अठहत्तर। अभ्यास संख्या दो। अधोलिखितानि पदानि आधृत्य वाक्यानि रचयत। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं जिनका संस्कृत में वाक्य निर्माण करना है। ये शब्द हैं
क
स्वकीयम,
ख
सविनोदम,
ग
सक्रिया,
घ।
प्रदेशस्य, ङा, मुखरम,
च।
सर्वथा। अभ्यास संख्या तीन। अधोलिखितानां पदानां विलोम पदानि लिखत।
क
उपरि,
ख
आदानम,
ग
परकीयम,
घ।
विषमता, ङा, व्यक्तिगतम,
च।
आरोह। अभ्यास संख्या चार। अधोलिखितानां पदानां लिंगं विभक्तिं वचनं च लिखत। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं, उन शब्दों का लिंग क्या है, विभक्ति क्या है और वचन क्या है, इसे आपको क्रमशः बताना है। ये शब्द हैं।
क
धूलिम
ख
नाम्नि
ग
अपरः
घ
कन्यानां ङा सहभागितां
च।
नापितैः। पृष्ठ संख्या उन्यासी। अभ्यास संख्या पाँच। उदाहरणमनुसृत्य लकार परिवर्तनं कुरुत। यहाँ उदाहरण के रूप में वर्तमान काल में एक वाक्य दिया गया है। वह वाक्य है, सा शिक्षिका अस्ति। इसका अतीत काल अर्थात भूतकाल रूप हमें बनाना है। उदाहरण में इसका भूतकालिक रूप दिया गया है, सा शिक्षिका आसीत। इसी प्रकार आगे छह वाक्य हैं, उन छह वाक्यों का परिवर्तन भूतकाल में करना है। ये वाक्य हैं, क, सा अध्यापने संलग्ना भवति। ख, सः त्रयोदश वर्षकल्पः अस्ति। ग, महिलाः तडागात् जलं नयन्ति। घ, वयं प्रतिदिनं पाठं पठामः। ङ, यूयं किं विद्यालयं गच्छथ? च, ते बालकाः विद्यालयात् गृहं गच्छन्ति।
Ruchira भाग तीन। अभी आप सुन रहे थे आठवीं कक्षा के लिए संस्कृत की ध्वनि पाठ्य पुस्तक प्रस्तुति C I E T N C E R T.